हेलो एव्रिवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके सामने एक प्लांट जो मैंने बिल्कुल नया नर्सरी से बाई किया है उसे रिपोर्ट करना बता रही हूं और उसी के साथ अगर वो प्लांट इस ट्री लाइक शेप में है तो उससे हम एक छोटा सा मिनियेचर ग इसके अंदर मैं इसे रिपोर्ट करूँ है उसके लिए मैं क्या चाहिए एक प्लांट कोई भी ट्री लाइफ प्लांट बॉन्जॉई या कोई भी छोटा सा प्लांट वो चाहिए कुछ छोटे से मिनियेचर ट्वाइज लाइक दिस जैसे मेरे पास यह रैबिट्स हैं तो यह सब हम यूज़ कर सकते हैं इससे एक मिनियेचर फन गार्डन बनाने के लिए सबसे बहले मैं आपको इस प्लांट के वारे में कुछ बताती हूँ इस प्लांट की कुछ खूबिया है जैसे कि यह प्लांट इंडोर चल सकता है और आर्टिफिशल लाइट में अच्छे से ग्रो कर सकता है अकोर्डिंग टू फैंशुई यह प्लांट अगर साउथ इस जरक्षे में रखा जाता है तो इट रेट्रेक्स मानी एंड गुड लग अधर्वाइज आप इसे कहीं पर इंड रख सकते हैं कहीं पर प्लेस कर सकते हैं जब नरस्री से से प्लांट को लेते एंड दो तरह से मिलता है एक तो इस ट्रंक लाइक शेप में and second इस ब्रेड़ ट्रंक उति है उसकी यानि जो प्रत की तरह गुन्थी होती है hmm उसमें क्या होता 2-3 प्लांट्स को इकठा प्लेस करके ब्रेड कर दिया जाता है इस मिनियचर गार्डन को बनाने के लिए हम आर्टिफिल ग्रास यूज़ कर रहे हैं और इसलिए उसे प्लांटर की शेक में कट कर रहे हैं ताकि वस्पी फिट हो जाए प्स्राइब प्सी घुल जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने इस ट्री लाइक प्लांट को एक साइड पर प्लेस किया है इस जगह पर हम थोड़ा सा गार्डन की लुग देंगे थोड़ी सी मट्टी को निकाल देगे यह आटिफिशे ग्रास है इस हम प्लाद करो प्लाब में करने को एक को जिल मुटन कर दो साइड कर देखें हैं इसक्राइबे देखें कर दो व्लाम हैं ुटन साइव तो प्लाद इस रहे हैं कैंदी से सब्स zach इतकि सकेड़ीा रप्रविये इमत रस ऐस के वहां अब ये इस गार्डन में कुछ स्टूल्स जिस पर इपल आ रिलाक्सेंट पूंधि यह जो आए प्लीजार आए अब तो आए लुकट के अब नदी आए तोर्ण आए इसको निट्टी से गावर करते थे जो एरिया दिखर आए है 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 बार्ष्टेर्क अगर्क टेंड़ एक एक झाल। एक यह दो हम टेमी्निसा गाह्तन गायन का तो, तेसी डाह्त गाहिए कार थे एक नहीं हुशांगा टेशित गाहिए के तो अगदित है सभी इंडोर्प्रांट इस प्लांट कोобы मॉडेरेट वाटजिंग सब वाटरिंग के 0-2 इंचा सूखी नहीं हो हो जब भी वाटरिंग करें और कि अच्छे से पाइग डाले थाकि पूरी मिटी केली हो जाए और नीचे के होल से पानी बाहर निकलने लग जाए अगर मिट्टी सूखी हूँ नहीं है तो वेट करें मिट्टी सूख जाए फिर तभी पानी डालें यह प्लांट इन बेर अच्छे से ग्रोव कर सकता है तर इसे हमिडिटी पसंद है अपने आस पास इसको हमिडिटी पानी डाले और फिर इस प्लांट को उसके पर रख दे